Hindi Sahitya Sampoorana Ghatnachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे पार्ट-6, तो चलिए शुरू करते हैं। ध्यान दीजिए, अगला प्रश्न है हमारा संवत 1050 से 1375, 1050 से 1375 की कालावधि में लिखे गए हिंदी साहित्य का वीर गाथा काल, हिंदी साहित्य का वीर गाथा काल के रूप में नामकरण किसने किया था? तो दोस्तों उत्तर बी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने एक हजार संवत 1050 से 1375 की कालावधि में जो लिखा गया हिंदी साहित्य था उसे वीर गाथा काल का नाम दिया, वीर गाथा काल। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देखें, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार हिंदी साहित्य के Aadikaal की समय सीमा क्या है? तो दोस्तों ऑप्शन ए, विक्रम संवत 1050 से विक्रम संवत 1375 तक हिंदी साहित्य के Aadikaal की समय सीमा मानी है किसने? रामचंद्र शुक्ल ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन वीर गाथा काल की रचना नहीं है? तो वीर गाथा काल की रचना नहीं है तो वो है भक्तमाल। ठीक है, नाभादास की रचना है ये भक्तमाल। ठीक है, तो भक्तमाल वीर गाथा काल की रचना नहीं है। बाकी संदेश रासक, ठीक है, आले, आलेखंड और जय मयंक जस चंद्रिका। ठीक है, संदेश रासक किसकी है? अब्दुल रहमान। आलेखंड किसका है? जागनिक। जय मयंक जस चंद्रिका किसकी है? ये मधुकर की रचना है। ठीक है, और जो भक्तमाल है वो किसकी है? नाभादास की है। ठीक है, और प्रियदास की भक्तमाल की टीका 1712 ईस्वी में लिखी गई थी। ठीक है, इसमें 200 भक्तों का चरित्र 316 छप्पियों में वर्णित है। ठीक है, और भक्तमाल में तुलसीदास जी को भक्तमाल का सुमेरु कहा गया है। ठीक है, संदेश रासक अब्दुल रहमान की रचना है। तो कुछ ये बातें हैं तो ध्यान से पढ़ सकते हैं आप। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, इनमें से कौन सा कवि Aadikaal का नहीं है? तो बताना है आदिकालीन कवि नहीं है कौन? ऑप्शन सी नाभादास। नाभादास आदिकालीन कवि नहीं है, यह भक्ति काल के कवि हैं और सगुण काव्य, सगुण भक्ति काव्य धारा के कवि हैं। ठीक है, और अग्रदास जी के शिष्य थे कौन? नाभादास। तो इस दृष्टि से नाभादास के गुरु कौन थे? अग्रदास। ठीक है, और इन्होंने अष्टयाम की रचना श्रृंगार भक्ति अथवा रसिक भावना को लेकर की है। ये तुलसीदास के समकालीन थे। कौन? नाभादास। ठीक है, तो ध्यान रखिए। और जो बाकी कवि जो हैं चंद्रबरदाई, जागनिक और दलपति विजय, ये कौन है? Aadikaal के कवि हैं। जो कवि नहीं है वो कौन है? नाभादास, याद रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देखें, इनमें से कौन सी रचना Aadikaal की है? तो दोस्तों Aadikaal की रचना है ये बताना है। तो ऑप्शन बी विद्यापति पदावली, विद्यापति पदावली आदिकालीन रचना है। बाकी सूरसागर, सूरसागर, बीजक और भ्रमर गीत ये कब की रचना है? ये भक्ति काल की रचना है, ठीक है, ध्यान रखिए। और जो प-, विद्यापति पदावली है ये Aadikaal की रचना है, विद्यापति द्वारा रचित है और कृष्ण भक्ति श्रृंगार से परिपूर्ण है, ठीक है। राधा कृष्ण की प्रेम लीलाओं का वर्णन इसमें मिलता है। और जो बाकी रचनाएं हैं सूरसागर, बीजक और भ्रमर गीत, ये भक्ति काल की रचना है, ठीक है, इतना याद रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, आदिकालीन साहित्य का प्रमुख रस क्या है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। आदिकालीन साहित्य का प्रमुख रस क्या है? तो दोस्तों वीर रस, ठीक है ना। वीर गाथा काल इसीलिए कहा गया क्योंकि वीर रस की प्रचुरता थी इधर, तो वीर रस प्रमुख है आदिकालीन साहित्य में, ध्यान रखें, ठीक है। इसी वजह से रामचंद्र शुक्ल ने Aadikaal का नाम वीर गाथा काल रखा है, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विद्यापति ने कुल कितने ग्रंथों की रचना की है? तो दोस्तों विद्यापति ने कुल चौदह ग्रंथों की रचना की है। कितने ग्रंथों की? चौदह ग्रंथों की रचना की है विद्यापति ने, ठीक है, जिसमें से अधिकांश रचनाएं संस्कृत एवं अवहट्ट में हैं, ठीक। और कीर्तिलता और कीर्ति पताका इनकी अवहट्ट रचनाएं हैं। तो ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि कीर्तिलता और कीर्ति पताका किस भाषा में रचित हैं, तो आप बताएंगे अवहट्ट भाषा में, ठीक है। इनकी तीसरी रचना है पदावली, जिसकी भाषा क्या है? ब्रज भाषा मिश्रित मैथिली भाषा है, ब्रज भाषा मिश्रित मैथिली भाषा। और कीर्ति पताका अभी तक संपादित होकर प्रकाशित ही नहीं हुई है। कीर्ति पताका अभी तक संपादित होकर प्रकाशित ही नहीं हुई है, ठीक है। इतनी बातें बस याद रखें आप। एक दो बातें और हैं, ध्यान से देखें। कीर्तिलता ऐतिहासिक महत्व का छोटा सा कैसा काव्य है? प्रबंध काव्य है। इसकी भाषा अवहट्ट है कीर्तिलता की, याद रख लीजिए, इंपॉर्टेंट पुस्तक है, ठीक है। और विद्यापति ने इसे क्या कहा है? कहानी कहा है। किसको? कीर्तिलता को। भाषा कैसी है कीर्तिलता की? अवहट्ट। कैसा काव्य है? छोटा सा प्रबंध काव्य है। और विद्यापति के यश का आधार क्या है? पदावली। तो विद्यापति पदावली ने विद्यापति को यश दिलाया। इसके अलावा भू परिक्रमा, पुरुष परीक्षा, लिखनावली, शैव सर्वस्व सार, गंगा वाक्यावली, दान वाक्यावली, दान वाक्यावली, दुर्गा भक्ति तरंगिणी, विभाग सार, वर्ष कृत्य और गया पतन, गोरक्ष विजय इनका प्रसिद्ध नाटक है। ध्यान रखें, इनका सॉरी गया पतन तक तो ये इनकी रचनाएं हैं, और जो गोरक्ष विजय है वो इनका एकमात्र प्रसिद्ध नाटक है। ठीक है, इनके कुल कुल ग्रंथों की, विद्यापति के जो कुल ग्रंथ हैं वो केवल चौदह हैं। ठीक है, इतना ध्यान रखें, ये इंपॉर्टेंट बनता है मेरे हिसाब से गोरक्ष विजय वाला, क्योंकि ये नाटक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देखें, इनमें से कौन सा कवि अभिनय जयदेव की उपाधि से विभूषित है? तो दोस्तों अभिनव जयदेव, अभिनव जयदेव की उपाधि से जिसे विभूषित किया गया है वो है विद्यापति। ठीक है, ध्यान रखें विद्यापति को क्या क्या कहा गया है, अभिनव जयदेव। ठीक है, और देखते हैं यहाँ पर पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। विद्यापति ने ओइनवार ओइनवार राजवंश के विभिन्न आश्रयदाता के संरक्षण में गीत रचे थे। गीतों के भाव वैशिष्ट्य एवं माधुर्य गुण से प्रभावित होकर ओइनवार कुल शिरोमणि महाराजा शिव सिंह, तो ये भी पूछा जा सकता है कि किसके दरबारी कवि थे विद्यापति, तब आप बताएंगे महाराजा शिव सिंह के दरबारी कवि थे। ठीक है, और ये कौन से वंश के थे? ओइनवार कुल शिरोमणि, ओइनवार राजवंश। ठीक है, इससे संबंध था महाराजा शिव सिंह का, और इनके दरबारी कवि कौन थे? विद्यापति। और महाराजा शिव सिंह ने विद्यापति को क्या उपाधि दी? अभिनव जयदेव की उपाधि दी। ठीक है, अगला प्रश्न है, जरा ध्यान से देखें दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा नाम नाथपंथी साधकों में शामिल नहीं है? तो नाथपंथी साधकों में शामिल नहीं है दोस्तों कण्हपा, कण्हपा और सबरपा, लुईपा, डोम्बीपा, कुकरीपा, ये सभी क्या हैं? सिद्ध कवि हैं, इसलिए जो है नाथ साधकों में शामिल नहीं है। ठीक है, और जो नाथ साधकों में शामिल हैं वो कौन कौन है? चौरंगीनाथ, गोपीचंद, चुंड चुंडकरनाथ, भरतरी और जलंधर नाथ। ठीक है, जलंधरी पाव आदि प्रसिद्ध हैं। ये कौन है? ये नाथ हैं, ये सभी नाथपंथी साधक हैं। ठीक है, और कण्हेपा, सबरपा, लुईपा, डोम्बीपा, कुकरीपा, ये सभी सिद्ध साधक हैं। ठीक, इतना ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसका संबंध जो है सिद्ध साहित्य में नहीं है? सिद्ध साहित्य में पूछा जा रहा है, तो ऑप्शन डी गोपीचंद, गोपीचंद का संबंध सिद्ध साहित्य से नहीं है। ठीक है, ये एक नाथ साधक हैं। ठीक है, नाथ साधक हैं गोपीचंद, अभी हमने पढ़ा था। ठीक है, बाकी सब सरेपा, सबरपा और कुकरीपा, ये कौन है? कुकरीपा कहो या कुकरिया कहो, तो ये सभी कौन थे? ये सिद्ध साधक थे। बाकी गोपीचंद, चुंडकरनाथ, भर्तरी, चौरंगीनाथ और जलंधरनाथ, ये सभी कौन थे? नाथ साहित्य, नाथ साधक थे। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, नाथ पंथ, नाथ पंथ के प्रणेता, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, नाथ पंथ के प्रणेता कौन है? तो दोस्तों आदिनाथ, प्रणेता यानी कि जो शुरुआती आदिनाथ, ठीक है, और आदिनाथ को ही ऋषभदेव भी कहते हैं, इतना ध्यान रखें, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है, ठीक है। तो नाथ पंथ के प्रणेता आदिनाथ है। नाथ पंथ के प्रणेता आदिनाथ थे। यौगिक क्रियाओं के उद्धार के लिए नाथ संप्रदाय का उदय हुआ था, ठीक है, यौगिक क्रियाओं के उद्धार के लिए। और नाथ संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? आदिनाथ, ठीक है। और आदिनाथ को भगवान शंकर का अवतार माना गया है, ठीक है। आदिनाथ को जो कि क्या थे, नाथ पंथ के संस्थापक भी थे, उन्हें भगवान शंकर का अवतार माना गया है। और इस संप्रदाय में नौ नाथ हुए थे। नौ नाथ कौन कौन से हुए थे देखते हैं। तो दोस्तों नौ नाथ हुए थे नाथ साहित्य में, कौन कौन से? गोरक्षनाथ, ज्वालेंद्रनाथ, कारिणनाथ, गहीनाथ, गहिनीनाथ, चरपटनाथ, रेवणनाथ, नागनाथ, भारतीनाथ, गोपीचंद्रनाथ आदि, ठीक है, ये सारे याद रखें। तो ये नौ लोग हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, आप ज़्यादा अच्छे से पढ़ लेंगे। मैं थोड़ा जहाँ मुझे ज़रूरी लग रहा है कि जहाँ से प्रश्न बन सकते हैं इसलिए उनकी व्याख्या मैं करा रही हूँ, ठीक है। थोड़ा सा आपका समय जाएगा लेकिन कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे, ठीक। प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देखें, गोरखनाथ के गुरु का क्या नाम था? तो दोस्तों गोरखनाथ के गुरु का नाम था मत्स्येंद्र नाथ। कहीं कहीं मच्छ मच्छेंद्र नाथ भी लिखा मिलता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों एक ही हैं। मत्स्येंद्र नाथ कहो या मच्छेंद्र नाथ कहो, दोनों ही गोरखनाथ के गुरु हैं, ठीक है। और नाथ पंथ को चलाने का श्रेय किसको जाता है? मत मत्स्येंद्र नाथ तथा गोरखनाथ को ही जाता है, ठीक है। जो आजकल आप यूपी के मुख्यमंत्री देखते हैं ना, योगी बाबा, ठीक है, आदित्यनाथ, आदि योगीनाथ जो भी नाम है उनका, तो वो गोरखनाथ के ही शिष्य परंपरा में है, ठीक है, ध्यान रखें, वो इन्हीं गोरखनाथ की बात हो रही है। तो गोरखनाथ नाथ साहित्य के प्रारंभकर्ता थे, ठीक है, नाथ साहित्य की शुरुआत जिसने की वो थे गोरखनाथ, ठीक है, और इनके गुरु मत्स्येंद्रनाथ थे। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देखें जरा, नाथ पंथ यानी नाथ संप्रदाय में हठ योग का क्या अर्थ है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। नाथ संप्रदाय में हठ योग का अर्थ है ऑप्शन डी, हा। हा का अर्थ सूर्य और ठा का अर्थ चंद्र, और दोनों का योग क्या बना? हठ योग। यानी हा का जो हठ योग में जो ह ह वर्ण है ये इसका अर्थ है सूर्य और ठ का अर्थ है चंद्र, यानी सूर्य चंद्र दोनों को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? हठ योग, यानी सूर्य चंद्र, ठीक है। तो देखते हैं व्याख्या, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। हठ योगियों हठ योगियों गोरखनाथ ने हठ योग का उपदेश दिया था। पहली बात, हठ योगियों के सिद्ध सामंत पद्धति ग्रंथ के अनुसार हा का अर्थ सूर्य और ठा का अर्थ चंद्र है। इन दोनों का योग के योग को ही हठ योग कहते हैं। और गोरखनाथ ने ही षट चक्रों, ठीक है, षट चक्रों की जो परंपरा चलाई वो किसने चलाई? गोरखनाथ ने चलाई, ठीक है, हिंदी साहित्य में। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिद्धों की साधना में, सिद्धों की साधना में शून्य का पूरक तत्व क्या था? तो दोस्तों सिद्धों की साधना में शून्य का पूरक तत्व था वज्र। वज्र सिद्धों की साधना में शून्य का पूरक तत्व था वज्र, ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है दोस्तों, सिद्ध कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों संधा भाषा, ऑप्शन डी संधा भाषा कहा जाता है सिद्ध कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा को, ठीक है, ध्यान रखिए, संधा कहो या साध्या भाषा कहो, देखो कुछ भी लिखा आ सकता है, कंफ्यूज मत होना। संधा या साध्या, संधा या साध्या भाषा ये किसकी थी? सिद्ध कवियों की भाषा थी, ठीक है। इन्होंने संधा भाषा शैली में रचनाएं की हैं। संधा भाषा वस्तुतः अंतः साधनात्मक, अंतः साधनात्मक अनुभूति का संकेत करने वाली कैसी भाषा है? प्रतीक भाषा है, प्रतीक भाषा है संधा भाषा, ठीक है। और इस भाषा शैली का उपयोग नाथों ने भी किया, नाथों ने भी इस शैली का उपयोग किया, कितनी अच्छी बात है, ठीक है, तो ध्यान रखें आप। तो सिद्धों और नाथों की भाषा थी कौन सी? संधा भाषा, ठीक है। और एक ऐसी अंतः साधनात्मक अनुभूतियों का संकेत करने वाली प्रतीक भाषा है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से देखें, निम्नलिखित में से सिद्ध साहित्य के विषय में कौन सा कथन सत्य नहीं है? सत्य नहीं है, ठीक है, ये कथन देखना है। तो ऑप्शन डी, सिद्ध साहित्य का प्रणयन पिंगल भाषा में हुआ, ये कथन बिल्कुल भी सत्य नहीं है, ठीक है। अभी हमने पढ़ा संधा भाषा, ठीक है, या साध्या भाषा, तो प्रणयन पिंगल भाषा में हुआ सिद्ध साहित्य का बिल्कुल गलत है। बाकी सिद्ध साहित्य का झुकाव सहज साधना की ओर है, ये सही है। सिद्ध साहित्य के प्रथम कवि कौन थे? सरहेपा थे, ये भी सही है। और सिद्ध साहित्य की रचना चर्यापदों के तथा दोहों में हुई, ये भी सही है, ठीक है। तो ये तीनों बातें सही हैं, जो गलत है वो है कि प्रणयन पिंगल भाषा में हुआ, ये गलत है, ठीक है। सध्या, साध्या या संधा भाषा में हुआ था सिद्ध साहित्य का प्रणयन, ध्यान रखें। तो दोस्तों हमारा आज का ये पार्ट भी यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।